तो देखो solid sphere के लिए क्या है, ये हमारा स्फीयर है, सॉलिड है इस बार, ठीक है। इस पे पूरे पे चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, क्यों? रेडियस है इसकी कैपिटल आर। देखो for outside point, for outside point ये तो सोचने की जरूरत ही नहीं है भाई। आउटसाइड पॉइंट के लिए तो ये पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव करेगा। किसकी तरह बिहेव करेगा? पॉइंट चार्ज की तरह। तो बाहर के लिए तो पोटेंशियल का फॉर्मूला वो ही हो गया, K Q by small R, like a point charge, like a point charge, same ही हो गया। तो ये तो देखो पॉइंट चार्ज वाला ही सेट है मामला यहां तो, इसमें तो कोई अलग से याद करने की जरूरत ही नहीं पड़ रही, ठीक है। ये आ गया, लेकिन अंदर ये याद रखना पड़ेगा फॉर इनसाइड, पहले सरफेस का लिख दूं, एट सरफेस, सरफेस का भी सेम ही आएगा, सरफेस का भी सेम ही आएगा। सरफेस का पोटेंशियल स्मॉल आर को क्या रख देंगे, कैपिटल आर। लेकिन बात करें for inside point, inside sphere, अब एक्चुअल में क्या होता है बेटा, solid sphere के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो नहीं होती, solid sphere के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो नहीं होती है, नॉन जीरो होती है। क्या होता है solid sphere के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला? solid sphere के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड का formula electric charges and field में पढ़ा होगा, वो होता है K Q R upon capital R cube, ठीक है। तो देखो यहां मैं सीधा फॉर्मूला लिख देता हूं, एक्चुअल में उसको डेराइव नहीं कर रहा हूं क्योंकि वो डेराइव करेंगे थोड़ा बड़ा चला जाएगा, हमें फाइनली याद तो फॉर्मूला ही रखना है। तो मैं we inside का फॉर्मूला सीधा लिख देता हूं क्योंकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट यहां वो नहीं होगा डेरिवेशन। तो ये आएगा K Q upon two R cube into three R square minus R square. K Q upon two R cube three R square minus small R square. ये एक्चुअल में एक बड़ा सा फॉर्मूला, ये याद रखना, ये याद रखना है। इसमें ये ध्यान रखने वाली बात क्या है, सेंटर पे ये फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है।
ये याद रखना है। तो सेंटर का क्या आएगा? एट सेंटर, सेंटर का मतलब है स्मॉल आर की वैल्यू जीरो, क्योंकि हमारी जो डिस्टेंस होती है किसी भी पॉइंट की वो सेंटर से ही तो होती है। तो सेंटर खुद की मतलब स्मॉल आर जीरो। जब स्मॉल आर जीरो रखेंगे तो ये देखो यहां आएगा थ्री के क्यू आर स्क्वायर, यहां two R cube, R square cancel हो जाएगा, तो वी सेंटर जो होगा वो आएगा three by two times of K Q upon R, three by two times of K Q by R. ध्यान से देख रहे हो, सरफेस का थ्री बाई टू टाइम्स है, सरफेस का कितना गुना है? Three by two times. Surface का है के क्यू बाई आर और यह है three K Q by two R, मतलब सरफेस से तीन बटा दो गुना, डेढ़ गुना है, सरफेस का डेढ़ गुना, ठीक है, सरफेस का डेढ़ गुना होता है सेंटर का पोटेंशियल। ओके, ग्राफ बना दो। ये जो ग्राफ बनेगा बेटा देखो वी आर स्क्वायर के प-, ऊपर डिपेंड कर रहा है, और आर स्क्वायर मतलब पैराबोला बनेगा, और पैराबोला माइनस है तो पैराबोला ओपनिंग डाउनवर्ड होता है, तो इसका ग्राफ भी याद रखना चाहिए। इसका ग्राफ कैसा होगा? यदि पोटेंशियल का ग्राफ बनाएंगे आर के साथ तो इसका ग्राफ बनेगा इस तरीके से, याद रखना। पैराबोला ओपनिंग डाउनवर्ड बनता है, कहां तक? सरफेस तक। सरफेस मतलब स्मॉल आर कैपिटल आर के बराबर। उसके आगे ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला दिखता है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ठीक है। ये जो वैल्यू होती है ये सरफेस की होती है के क्यू बाई आर, और ये होता है three by two times of K Q by R centre का। सरफेस से भी ज्यादा अंदर पोटेंशियल होगा, तो ये ग्राफ भी याद रखना है, ये ग्राफ भी याद रखना है। देखो क्लियर हुआ? ये फॉर्मूला थोड़ा टफ है, बाकी सारे आसान है पोटेंशियल। पॉइंट चार्ज के कारण देखो, जो भी फाइनाइट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्जेस होते हैं उन सब के कारण पोटेंशियल, रिंग के आर्क पे हो, रिंग के एक्सिस पे हो, रिंग के सेंटर पे हो, या फिर होलो सेल हो, होलो स्फीयर जो है, उन सब के आसान है। बस solid sphere के अंदर का फॉर्मूला थोड़ा सा डिफिकल्ट है, ये याद रखना चाहिए वैसे तो, लेकिन एटलीस्ट ये तो रटाई होना चाहिए कि सेंटर का पोटेंशियल थ्री के क्यू बाई टू आर होता है, मतलब three by two times of surface होता है। ये तो याद होना ही होना चाहिए।